हेलो सिविल इंजीनियर्स, मेरा नाम है Shahzeb. I am professional estimation and costing engineer और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको फॉर्म वर्क यानी कि जो आप फुटिंग में कॉलम में जो आप shuttering लगाएंगे उसका अगर आपको rate analysis करना है, उसकी कॉस्ट निकालनी है, यूनिट रेट निकालना है उसका, यानी कि अगर आप स्क्वायर मीटर में निकाल रहे हैं या फिर आप स्क्वायर फीट में निकाल रहे हैं तो उसका कैलकुलेशन आप कैसे करेंगे, उसका पर स्क्वायर मीटर की कॉस्ट कैसे आप कैलकुलेट करेंगे। जिस तरीके से हमने देखा है बाकी सारे सेशंस में हमने rate analysis किया है, बाकी सारे आइटम्स के लिए उनका यूनिट रेट निकाला है, सेम उसी तरीके से यहाँ पर फॉर्म वर्क का भी आपका रेट निकाला जाएगा। इसको आप देखेंगे कि आपका जो डीआर का जो सबहेड 5 है, जो आपका आरसीसी का सबहेड है, उसी में आपको shuttering फॉर्म वर्क के लिए सारी डिटेल्स दे रखी हैं अलग अलग आपके आइटम्स के लिए, यानी कि अगर आपको फुटिंग का निकालना है तो उसके लिए अलग क्लॉज है, कॉलम का निकालना है उसके लिए अलग क्लॉज है, above the ground level, below the ground level, सारी चीज़ें आपको अलग अलग दे रखी हैं। स्लैब के लिए निकालना है उसका आप अलग से क्लॉज फॉलो करेंगे, अगर आपको आर्चेस के लिए, स्टेयर्स के लिए निकालना है तो उसके लिए अलग अलग क्लॉज दे रखे हैं। तो यहाँ पर हम 5.9.1 क्लॉज को फॉलो कर रहे हैं जो कि आपका दे रखा है। यहाँ पर आपको दिया हुआ है इसने centering and shuttering including studding, propping etcetera and removal of formwork for foundation, footings, basis of column etcetera for mass concrete. तो यहाँ पर आपको जो दे रखा है इसने वो कॉलम के लिए दे रखा है, आपकी फुटिंग के लिए दे रखा है, यानी कि जो आपके बेसिस ऑफ कॉलम्स है उनके लिए आपको दे रखा है formwork for foundation, footings, basis of column etcetera for mass concrete. तो यहाँ पर हम देखेंगे क्या क्या डिटेल्स इसमें दे रखी है, किस तरीके से हम इसका rate analysis करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको देखते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ इसने दे रखा है detail, detail of cost for footing size. Footing size जो आपका है उसके लिए आपको यहाँ पर दे रहा है ये, और फुटिंग का साइज इसने यहाँ पर कंसिडर किया हुआ है 2.7 इंटू 2.7 इंटू 1 मीटर, यानी कि ये आपको फुटिंग की तीनों डायमेंशन दे रखी है। 2.7 मीटर लेंथ है फुटिंग की, 2.7 मीटर उसकी ब्रेथ है और 1 मीटर की फुटिंग की डेप्थ है। अगर आप इसका एरिया कैलकुलेट करें, यानी कि आप shuttering का एरिया कैलकुलेट करें तो आप फॉर्मूला लगाएंगे जो आपको क्लासेस में बताया गया है two L plus B into D, यानी कि चारों साइड का अगर आप एरिया निकालें two L plus B into D फॉर्मूले से, तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट एरिया मिलेगा 10.8 square metre. Two L plus B into D वाले फॉर्मूले से आप निकालेंगे आपको मिलेगा 10.8 स्क्वायर मीटर, ये आपका shuttering एरिया है फुटिंग का। अब 10.8 स्क्वायर मीटर ये टोटल एरिया आ रहा है, लेकिन हमें एक स्क्वायर मीटर की कॉस्ट निकालनी है, तो हम पहले 10.8 स्क्वायर मीटर की निकालेंगे, उसके बाद लास्ट में जब हमें 10.8 की कॉस्ट मिलेगी उसको हम डिवाइड बाई 10.8 करके 1 स्क्वायर मीटर यानी कि यूनिट रेट कैलकुलेट कर लेंगे। लेकिन ये जो है सिर्फ आपका फुटिंग और आपकी फाउंडेशंस और आपके बेसिस ऑफ कॉलम्स के लिए फॉलो किया जाएगा। अगर आपको स्लैब का निकालना है तो अलग से निकालना रहेगा, उसमें कुछ चीज़ें चेंज हो जाएंगी, जो कि आपका ये जो डॉक्यूमेंट है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं इजीली, इसमें आपको formwork for stair, slab सारी चीज़ें दे रखी हैं, आप दूसरी शीट में जाकर के उसको देख सकते हैं।
तो यहाँ पर हम 10.8 स्क्वायर मीटर किसी फुटिंग का शटरिंग एरिया है, उसके लिए हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम मटेरियल की बात कर लेते हैं कि मटेरियल में यहाँ पर क्या क्या आने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको दे रखा है assuming shuttering material will become unserviceable after use of 40 times adding for maintenance 10% of cost. यानी कि ये हमें बता रहा है कि हमारा जो शटरिंग मटेरियल है उसको हम 40 टाइम्स यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब हम उसको 40 टाइम्स यूज़ करेंगे तो उसमें हमें 10% उसका मेंटेनेंस पर भी खर्च करना पड़ेगा जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट है। यानी कि अगर मान लीजिए आप चालीस रुपए की कोई चीज़ लेकर के आते हैं तो आपको ये बता रहा है कि आप जो चालीस रुपए की कोई चीज़ लेकर के आ रहे हैं उसको आप चालीस बार यूज़ कर सकते हैं, यानी कि फोर्टी रुपीज़ में हमने उसको लेकर के आए और फोर्टी टाइम्स हम उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मानिए यहाँ पर कि आप एक बार उसको यूज़ करते हैं तो वो आपका कितना खर्च हो रहा है, यानी कि अगर हम फोर्टी रुपीज़ की कोई चीज़ लेकर के आ रहे हैं, फोर्टी टाइम्स उसको यूज़ कर सकते हैं, तो एक बार यूज़ करने में आपका वो एक रुपये का खर्च हो जाएगा, क्योंकि आपने फोर्टी रुपीज़ के लिए और फोर्टी टाइम ही आप उसको यूज़ कर सकते हैं। फोर्टी डिवाइड बाई फोर्टी तो आपका वो एक रुपये का खर्च हो रहा है। तो इसी तरीके से यहाँ पर जो है आपका जो मटेरियल है उसमें आप जब भी आ, उसका क्वांटिटीज़ को रखेंगे, पुट करेंगे, तो आप एक बार यूज़ करने में जितना वो खर्च होगा उतनी का आप यहाँ पर रेट निकाल कर रखेंगे। तो यहाँ पर आपको बता रहा है will become unserviceable after use of forty times adding for maintenance ten percent of cost, दस परसेंट आपको उसके मेंटेनेंस पे खर्च करना पड़ेगा जो टोटल कॉस्ट है उस प्रोडक्ट की। तो यहाँ पर हम मानते हैं कि आप कोई भी एक आइटम ले लीजिए, मान लेते हैं हम कॉर्नर एंगल लेकर के आते हैं, ठीक है। एक कॉर्नर एंगल आपका हंड्रेड रुपीज़ का आ रहा है, ठीक है, सौ रुपये का हमने कॉर्नर एंगल लिया, लेकिन हम इसको यूज़ कर सकते हैं फोर्टी टाइम, आप इसको फोर्टी टाइम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका फोर्टी टाइम यूज़ करने में ये हंड्रेड रुपीज़ का फुल आपका खर्च हो जाएगा। लेकिन अगर हम यूज़ करते हैं सिर्फ इसको एक बार, if we are using one time, ठीक है, अगर हम इसको सिर्फ एक बार यूज़ कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हंड्रेड डिवाइड बाई फोर्टी, तो यहाँ आपको मिलेगा ये टू पॉइंट फाइव रुपीज़। यानी कि अगर आप इसको हंड्रेड रुपीज़ का लेकर के आ रहे हैं, उसको फोर्टी टाइम यूज़ कर सकते हैं, तो इसका मतलब है कि आपका एक बार में टू पॉइंट फाइव रुपीज़ का ये स्पेंड हो रहा है, खर्च हो रहा है। बाकी जो अमाउंट है वो आपका हंड्रेड में से माइनस करेंगे टू पॉइंट फाइव को, तो उतने का भी आपका बच रहा है। तो एक बार आपको यूज़ करने में टू पॉइंट फाइव रुपीज़ का ये स्पेंड हो जा रहा है, खर्च हो जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं जैसे कि हमने सौ रुपये का कॉर्नर एंगल लिया हंड्रेड रुपीज़, और इसमें हमने टेन परसेंट का मेंटेनेंस ऐड किया, यानी कि हंड्रेड का अगर आप टेन परसेंट ऐड करेंगे मेंटेनेंस तो वो टेन रुपीज़ होगा। तो यहाँ पर टोटल कॉस्ट तो आपकी हो जाती है एक सौ दस रुपये, ठीक है, कॉस्ट प्लस मेंटेनेंस, ये आपका कॉस्ट हो गया और ये आपका मेंटेनेंस हो गया, तो ये आपका एक सौ दस रुपये हो गया। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ और देखेंगे, आपको यहाँ इसने दे रखा है, ये देखिए इसने दिया हुआ है taking salvage value after full use of material 25 percent of cost, क्या आपका वो 25 परसेंट की कॉस्ट में वापस भी चला जाएगा क्योंकि वो माइल्ड स्टील है। सारा यहाँ पर जो हम फॉर्मवर्क की बात कर रहे हैं माइल्ड स्टील का फॉर्मवर्क है, सारा का सारा आपका जब आप फोर्टी टाइम उसको यूज़ कर लेंगे तो वो थोड़ा सा गल जाएगा, ख़राब हो जाएगा, लेकिन वो फिर भी आपका 25 परसेंट ऑफ कॉस्ट में वापस बिक जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे फिर से जो हमने 110 का हमें पड़ रहा है अभी, सौ रुपये इसकी कॉस्ट है, दस रुपये उसके मेंटेनेंस के चार्जेस हैं और एक सौ दस रुपये में वो हमें टोटल पड़ रहा है। लेकिन 110 तो हमारे पास से जा रहे हैं, लेकिन 25 परसेंट में वो वापस जा रहा है, यानी कि वो हमारे पास आ रहे हैं, तो उसमें 110 में से 25 परसेंट ऑफ 100 हम माइनस करेंगे तो 25 परसेंट ऑफ 100 होगा 25 रुपीज़, जो कि आपका होगा टोटल यहाँ पर 85 रुपीज़। यानी कि अगर आपको कोई चीज़ मार्केट में सौ रुपये की मिल रही है, ठीक है, तो वो आपको इन द एंड आपको 85 रुपीज़ की पड़ रही है, यानी कि आपने 10 परसेंट उसका मेंटेनेंस पे खर्च किया, लेकिन 25 परसेंट आपने उसका सेल्वेज वैल्यू ले लिया, यानी कि जो कबाड़ में जाएगा वो 25 परसेंट का आपका चला जाएगा। तो अभी आपको वो एट द एंड आपको पिचासी रुपये में पड़ रही है, यानी कि 85 परसेंट आप इसको मान सकते हैं। तो ये हमने एग्जाम्पल लिया 85 परसेंट, ठीक है। तो इसी से हमारा सारा कैलकुलेशन आगे होगा 85 परसेंट से। अब यहाँ पर आप देखेंगे वॉल फॉर्म पैनल, तो वॉल फॉर्म पैनल में आपको बता रहा है कि अब आपका पैनल लगाया जाएगा वॉल फॉर्म पैनल। तो कितने पैनल हमें चाहिए 10.8 स्क्वायर मीटर के लिए। तो अब हम हमें यहाँ पर साइज इसने दे रखा है बारह सौ पचास इंटू फाइव हंड्रेड, ठीक है, ये आपका एम एम में दे रखा है size one two five zero into five hundred M M, इस साइज का आपका पैनल लग रहा है। तो 10.8 square metre total shuttering area है आपकी फुटिंग का, तो इसमें आपके कितने पैनल लगेंगे, तो एक पैनल का हम एरिया निकालेंगे, एक पैनल के एरिया हम यहाँ पर निकाल लेते हैं और इसको हम मीटर में चेंज करके निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका आ रहा है zero point six two five, zero point six two five square metre आपका एक पैनल का एरिया है, और आपको टोटल जो है यहाँ पर आपका आ रहा है टेन पॉइंट एट स्क्वायर मीटर, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर क्या करना है, पैनल को हम किसी को भी कट करके नहीं लगाएंगे, तो यहाँ पर हमें इसको लेना पड़ेगा राउंड अप। तो हम साइड बाय साइड की बात कर लेते हैं। तो फुटिंग का एक साइड का जो एरिया है वो यहाँ पर आपको मिल जाता है, ये आपको दे रखा है यहाँ पर, यहाँ देखिए 2.7, इसकी लेंथ और ब्रेथ दोनों 2.7 है और इसकी जो डेप्थ है वो 1 मीटर है, ठीक है। तो वन साइड ऑफ फुटिंग अगर आप निकालोगे तो 2.7 और मल्टीप्लाई बाई डेप्थ आप करोगे तो सेम रहेगा 2.7, ये आपका वन साइड फुटिंग है, ठीक है, ये आपका वन साइड एरिया है। तो आप अगर panel required for one side आप निकालो, यहाँ पर panel required for one side, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, 2.7 को आप डिवाइड करोगे 0.625 से, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 4.32 पैनल रिक्वायर्ड। आपको एक साइड के लिए 4.32 पैनल चाहिए, लेकिन पैनल को आप कट करके नहीं लगाओगे तो यहाँ पर आप राउंड अप में वैल्यूज लोगे 4 पैनल, यानी कि एक साइड के लिए आपको 4 पैनल चाहिए। अब ये पैनल कौन से हैं ये मैं आपको आगे दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये इस तरीके से जो आपके लगा हुए हैं ये ये आपके पैनल है, ये आप देख सकते हैं, ये आपके पैनल है, ठीक है। जो येलो कलर के आपके लगे हुए हैं ये सारे आपके पैनल्स हैं, वॉल फॉर्म पैनल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको। ये देखिए इस तरीके से आपके ये पैनल है। तो पैनल तो कट करके नहीं लगेगा, वो पूरा लगेगा आपका एक बार में। तो एक साइड के लिए आपको कितने पैनल चाहिए? आपको चाहिए चार पैनल, ठीक है। तो टोटल चार साइड के लिए आपको सिक्सटीन पैनल चाहिए। अब यहाँ पर हमने quantity taken for cost of using once, यानी कि एक बार में अगर हम पैनल को यूज कर रहे हैं तो कितना हमारा पैनल लगेगा, एक बार में कितना पैनल खर्च होगा। तो यहाँ पर कैलकुलेशन आपको इस तरीके से मिलेगी डीआर में। ये आपको देखा है सबसे पहले सिक्सटीन, यानी कि उसने सिक्सटीन पैनल लिए, सोलह पैनल हमें चाहिए थे चार साइड के लिए, एक साइड के लिए चार पैनल, चार साइड के लिए सिक्सटीन पैनल। तो यहाँ पर हमने सिक्सटीन पैनल लिए, इसको हमने मल्टीप्लाई किया जीरो पॉइंट एट फाइव से, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव, यानी कि हमने एट्टी फाइव परसेंट ऑफ कॉस्ट यहाँ पर लिया जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव, और इसको हमने डिवाइड किया फोर्टी, यानी कि चालीस बार हम इसको यूज कर रहे हैं तो डिवाइड बाई फोर्टी, और यहाँ पर आपको मिलेगा zero point three four panel. Zero point three four panel आपका खर्च हो जाएगा एक बार में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ईच, यहाँ पर जो हमारा यूनिट है वो ईच है, जीरो पॉइंट थ्री फोर पैनल आपका एक बार में खत्म हो रहा है, स्पेंड हो रहा है। और यहाँ पर एक पैनल का जो रेट है आठ सौ साठ रुपये है, यानी कि आप सोलह पैनल अगर एक बार यूज़ कर रहे हो तो आपके दो सौ बानवे रुपये के पैनल जो हैं वो खर्च हो जाएंगे टू नाइन्टी टू रुपीज़ के। आपने एट सिक्सटी को मल्टीप्लाई बाई जीरो पॉइंट थ्री फोर किया, तो यहाँ पर वही चीज़ ली है, सोलह पैनल हमने लिए हुए हैं, मल्टीप्लाई बाई जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव, यानी कि पचासी परसेंट कॉस्ट के हमें पड़ रहे हैं, डिवाइड बाई फोर्टी, और यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री फोर पैनल आपका खर्च हो जा रहा है अगर आप सोलह पैनल को एक बार में यूज़ करते हैं तब। अगर आप सिर्फ एक पैनल करेंगे तो वो कैलकुलेशन अलग होगी। इसके बाद कॉर्नर एंगल चाहिए आपको। अब कॉर्नर एंगल क्या है इसको हम देख लेते हैं। अब चार साइड के लिए आपको इस तरीके के कॉर्नर एंगल चाहिए, क्योंकि आपके जो वॉल फॉर्म पैनल लगेंगे उसकी चारों साइड खुली रहेंगी, उसको कवर करने के लिए आपको इस तरीके से कॉर्नर एंगल चाहिए। तो यहाँ पर हम देखेंगे कॉर्नर एंगल हमें दे रखा है। कॉर्नर एंगल जो है आपका, इसने बताया कॉर्नर एंगल की थिक यहाँ पर बता रहा है आपको 45, 45 और 5 mm, यानी कि आपका जो एक हॉरिजॉन्टल साइड है, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल और उसकी थिकनेस वो आपको यहाँ पर इसने दिखाया है 45 हॉरिजॉन्टल, 45 वर्टिकल, 5 mm की थिकनेस, और उसकी जो लंबाई है वो आपकी 1.5 मीटर लॉन्ग यहाँ पर ये आपको दे रहा है। तो सेम कैलकुलेशन, चार पैनल हमें चाहिए, चार कॉर्नर एंगल, तो फोर इसने क्वांटिटी ली, 0.85 को इसने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया, डिवाइड बाई फोर्टी किया, और यहाँ पर आपका आ रहा है जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव। तो ये जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव हमने यहाँ पर पुट किया। नौ सौ दस रुपये एक, एक कॉर्नर एंगल का आपका रेट है, सतहत्तर रुपये का आपका कॉर्नर एंगल एक बार में खर्च हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका आ गया यहाँ पर, ये आपका जीरो पॉइंट एट फाइव है, जीरो पॉइंट जीरो एट फाइव नहीं है, जीरो पॉइंट एट फाइव है, ठीक है।
अब इसके बाद 100 mm का चैनल शोल्डर, अब चैनल शोल्डर मैं आपको दिखा देता हूँ कौन से हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे चैनल शोल्डर, ये आपके चैनल शोल्डर हैं। इस तरीके से जो आपके वर्टिकली लगा हुए हैं ये आपके चैनल शोल्डर हैं, ये आपके बीच में सपोर्ट करते हैं जब आपका स्पान बड़ा होता है तब, तो ये आपके चैनल शोल्डर्स हैं। ठीक है, तो चैनल शोल्डर आपके लगेंगे। कितने चैनल शोल्डर चाहिए आपके? आठ चैनल शोल्डर चाहिए। यहाँ पर आप क्वांटिटी देखेंगे eight multiply by zero point eight five divide by forty, तो एट पॉइंट एट फाइव हम वही ले रहे हैं कि हमारी जो कॉस्ट है उसका हमें पॉइंट एट फाइव में पड़ रहा है वो, क्योंकि हम दस परसेंट मेंटेनेंस पे खर्च कर रहे हैं लेकिन पच्चीस परसेंट की कॉस्ट हमें वापस मिल रही है। डिवाइड बाई फोर्टी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि फोर्टी टाइम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार में कितना खर्च हो रहा है, तो अगर आठ पैनल एक बार में यूज़ करते हैं तो पॉइंट वन सेवन पैनल आपका खत्म होगा। एक पैनल का जो रेट है वो दो सौ चालीस रुपये है और पॉइंट वन सेवन आपका पैनल खत्म हो रहा है, तो आप दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे आपको यहाँ पर अमाउंट मिलेगा चालीस रुपये अस्सी पैसे। ठीक है, इसके बाद डबल क्लिप, डबल क्लिप आपका लगेगा। डबल क्लिप कौन सा है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरीके से आपका ये डबल क्लिप लगेगा। ये डबल क्लिप है आपका और ये यहाँ पर लग रहा है, ये ये इस तरीके से यहाँ पर लगेगा। थोड़ा सा ब्लरी हो रहा होगा इमेज, यहाँ आपका डबल क्लिप ये लगेगा। ठीक है, तो डबल क्लिप आपका लगेगा। तो कितने लगेंगे आपके डबल क्लिप, यहाँ पर आपको देख रखा है इसने 16 डबल क्लिप लग रहा है आपके। पॉइंट एट फाइव से इसने मल्टीप्लाई किया है क्योंकि point five, point eight five आपका जो टोटल कॉस्ट है उसका पिचासी परसेंट में पड़ रहा है। फोर्टी टाइम्स हम इसको भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री फोर इसकी क्वांटिटी आ रही है। 0.34 हमने यहाँ पर ले लिया क्वांटिटी में। एक जो आपका डबल क्लिप है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का है, 0.34 को 76 से मल्टीप्लाई किया, 25.84 आपका अमाउंट आ गया। इसके बाद सिंगल क्लिप चाहिए, यानी कि क्लैंप जो रहते हैं आपके, तो आपको एट नंबर ऑफ क्लैंप्स चाहिए, तो एट हमने यहाँ पर पुट किया, 0.85 डिवाइड बाई 40, 0.17 क्लैंप आपका खर्च हो रहा है। अगर आप आठ क्लैंप को एक बार में यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको ये मिल जाता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ का आपका एक क्लैंप है, पॉइंट वन सेवन इसकी क्वांटिटी आ रही है, दस रुपये आपके यहाँ पर खर्च हो रहे हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर M S tube forty M M dia, तो आपका जितना स्क्वायर मीटर आपका एरिया है उतना स्क्वायर मीटर आपने यहाँ पर पुट किया, ten point eight, zero point eight five same आपने लिया, फोर्टी आपका, अगर आप फोर्टी टाइम्स यूज़ कर रहे हैं। अगर आप फोर्टी टाइम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से, आप देख रहे हैं कि आप सिर्फ thirty five, thirty six times use कर पा रहे हैं या थर्टी टाइम यूज़ कर पा रहे हैं, तो आप इसको फोर्टी की जगह थर्टी, थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स जितनी बार आप यूज़ कर सकते हैं उतना बार आप यहाँ पर दिखा देंगे। और अगर मान लीजिए आपका दस परसेंट से ज़्यादा मेंटेनेंस पे खर्च हो रहा है तो आप वहाँ पर कैलकुलेशन में चेंज करेंगे स्टार्टिंग में। अगर आपको सेल्वेज वैल्यू पच्चीस की जगह बीस परसेंट मिल रही है तो आप वहाँ पर चेंज करेंगे, तो पूरा कैलकुलेशन आपका चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो एम एस ट्यूब है zero point two two nine five metre लग रहा है, दो सौ पंद्रह रुपये एक मीटर का आपका रेट है और यहाँ पर उनचास रुपये इसके बैठ रहे हैं। इसके बाद असेंबली नट्स और बोल्ट्स आपके लगेंगे, तो यहाँ हम देखेंगे यहाँ पर हमें एक लमसम में दे रखा है one thousand forty, zero point eight five और इससे हमें एक लमसम क्वांटिटी मिल जाती है बाईस रुपये आपके दस पैसे। तो यहाँ पर हमने इसको पुट किया क्वांटिटी में ट्वेंटी टू पॉइंट वन, दो रुपये बारह पैसे आपका लमसम का एक रेट लिया हुआ है यहाँ पर और इसका जो अमाउंट है वो फोर्टी सिक्स रुपीज़ यहाँ पर आ रहा है।
इसके बाद सेम आप देखेंगे तो यहाँ पर फिर आपकी लेबर लगती है। लेबर में आपका फिटर, बेलदार और shuttering ऑयल भी आपको यहाँ पर दे रखा है, जो कि लमसम की वैल्यूज में दे रखा है, तो मटेरियल में नहीं दिखाया है इन्होंने, इसको यहाँ दिखाया हुआ है। तो फिटर लगेगा आपका, जो आपका जो स्टील का काम करता है लेबर, वो भी यहाँ पर आपको चाहिए, क्योंकि अगर मान लीजिए आपका जो बाहर से थोड़ा आउट आउट जा रहा है तो उसको वो ठीक करेगा वहाँ पर फिटर। तो ग्रेड वन का आपको फिटर चाहिए, बेलदार चाहिए, और यहाँ पर इनकी क्वांटिटीज़ दे रखी हैं कि कितनी देर ये काम करेंगे, इनका चार्ज क्या है और उसका अमाउंट आपको मिल जाएगा, जिस तरीके से हमने बाकी सारी वीडियोज़ में भी देखा है। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें यहाँ पर मिलने के बाद जब आपको डब्ल्यू वैल्यू मिलेगी, सनराइज आप ऐड कर देंगे, मिसक्लीनियस जो भी है आपका, तो आप यहाँ पर अगर यूनिट हटाना चाहते हैं आप हटा सकते हैं। लास्ट में आपको डब्ल्यू वैल्यू मिलेगी सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद। उसके बाद का जो प्रोसीजर है वो सेम रहेगा, वन परसेंट का आपका वाटर चार्ज ऐड होगा, उसके बाद आपकी जीएसटी ऐड होगी, इसके बाद आप कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट ओवरहेड ऐड करेंगे, जितना भी आप लेना चाहते हैं वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेट करेंगे। इसके बाद आपका सेस यहाँ पर ऐड होगा, ठीक है, और सेस ऐड होने के बाद आपको cost of ten square metre मिल जाती है, जो कि आपकी आ रही है दो हज़ार चार सौ बहत्तर रुपये पचानवे पैसे। और आप अगर इसको एक स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आप सेम टेन पॉइंट एट से इसको डिवाइड करेंगे तो आपको ये मिल रहा है यहाँ पर दो सौ अट्ठाईस रुपये सत्तानवे पैसे, यानी कि दो सौ उनतीस रुपये एक स्क्वायर मीटर shuttering की आपकी कॉस्ट है फुटिंग के लिए, या फिर आप कह सकते हैं फाउंडेशन के लिए, including all the material, labour charges, सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड कर दी गई हैं। दो सौ उनतीस रुपये स्क्वायर मीटर आपकी shuttering कॉस्ट आ रही है, ठीक है। तो इससे इस कॉस्ट को जाकर के आप जो आपका बी ओ क्यू है उसमें आप पुट करेंगे और वहाँ से आपको एक अमाउंट मिल जाएगा। जिस तरीके से बाकी सारी चीज़ों में हमने आइटम में पुट किया है, बी ओ क्यू में जाकर के रेट दिखाया और वहाँ से हमें अमाउंट मिल जाता है। तो इस तरीके से आप इसका रेट निकालेंगे। इसके बाद आप इसी शीट में अगर आप आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं तो फॉर्मवर्क ऑफ कॉलम आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके लिए आपका जो क्लॉज है 5.9.6 क्लॉज आप फॉलो करेंगे, centering and shuttering including strutting, propping etcetera and removal formwork for columns, pillars, piers, abutments, post and struts. Formwork beam के लिए आपको क्लॉज नंबर फॉलो करना है यहाँ पर 5.9.5। फॉर्मवर्क फॉर फ्लोर रूफ के लिए आपको 5.9.3, फॉर्मवर्क फॉर स्टेयरकेस 5.9.7, तो यहाँ पर ये आपको दे रखा है। तो इस तरीके से आप यहाँ सारा कैलकुलेशन देख सकते हैं, कर सकते हैं। आपको सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं, तो आपको एक समझ में आ गया कि किस तरीके से आपका कैलकुलेशन होगा। तो यहाँ पर हमने फॉर्मवर्क फॉर फुटिंग देख लिया, इसको समझ लिया किस तरीके से कैलकुलेशन हो रहा है। तो I hope सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.